Hello student, this is your next lecture of the cell the unit of life, कोशिका जीवन की इकाई। लास्ट लेक्चर के अंदर आपने अच्छे से एनालाइज किया था अन्तः झिल्लिका तंत्र। अन्तः झिल्लिका तंत्र के अंदर नंबर ऑफ पॉइंट्स जो अपने डिस्कस किए थे, लाइक अभी मैं इनको रिमार्क कर रहा हूँ, आप अच्छे से देख लें क्या है। अन्तः झिल्लिका तंत्र के अंदर endoplasmic reticulum, Golgi body, lysosome and vacuole, इन सभी का जो है इंटरकनेक्शन तो मैंने आपको बता दिया था कि कैसे ये कोऑर्डिनेटेड वे के अंदर वर्क करते हैं, बट स्टिल कुछ एक पॉइंट्स जो हैं वो आपको इनके रिगार्डिंग इंडिविजुअल पता होने चाहिए। एक एक को उठा करके मैं आपको बता रहा हूँ, NCERT से ज़्यादा बाहर नहीं जाएंगे। NCERT मतलब NCERT eleventh and twelfth दोनों, ऐसा नहीं कि इस चैप्टर से बाहर नहीं जाएंगे, ये नहीं बोल रहा हूँ मैं, NCERT से बाहर नहीं जाएंगे अपने, बट आपको स्टिल पता होना चाहिए कि जब ग्लाइकोसाइलेशन के प्रोसेस है वो के, उससे बेनिफिट क्या होने वाले हैं, ग्लाइकोसाइडेशन की जो प्रोसेस है इससे क्या बेनिफिट होने वाला है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ऐसा है क्या, कैसे मॉडिफाइड होती है, ये स्मूथ एंड जो आपकी रफ एंड स्मूथ दो तरीके की होती है, खुरदरी और चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। अंतःप्रद्रव्यी जालिका की खोज किसने की थी, सबसे पहले किसने देखा था, वो सारी कहानियां जो हैं वो आपको पढ़नी है। NCERT के अंदर दो पॉइंट लिखे हुए हैं, आपको मैं बता देता हूँ, पहले आप सुन लें। रेटिकुलर वर्ड एक यूज किया हुआ है NCERT ने, पर वो रेटिकुलर वर्ड रेटिकुलम में नहीं है, गोल्जी काय में है। ये सबसे बड़ी गलती मत करना। चार पॉइंट जो है मैं पहले आपको बता देता हूं, जहां से क्वेश्चन इस साल आने के चांसेस मैक्सिमम हैं, वो आप अच्छे से देख लें। सबसे पहले अंतः प्रद्रव्यी जालिका, अंतः प्रद्रव्यी जालिका, सेकंड नंबर गोल्जी काय, थर्ड नंबर लाइसोसोम, लाइसोसोम एंड फोर्थ नंबर रिक्तिका। अच्छे से एनालाइज करें इन चारों को, क्या है इन चारों की स्ट्रक्चर के अंदर। अंतःप्रद्रव्यी जालिका के अंदर लिखा हुआ है टाइनी, छोटी, ट्यूबुलर, नलिकाकार स्ट्रक्चर, टाइनी ट्यूबुलर। अब ट्यूब वर्ड सुनकर के आप कहोगे अंतःप्रद्रव्यी जालिका तो नहीं होगी। यहाँ पे गोल्जी बॉडी में क्या लिखा हुआ है, स्मॉल रेटिकुलर, क्या लिखा हुआ है, रेटिकुलर। अब रेटिकुलर वर्ड वहां पे यूज किया हुआ किसने, गोल्जी बगाए में। अब रेटिकुलर से रेटिकुलम, स्टूडेंट कहां फंसता है, जब रेटिकुलम से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम रेटिकुलर आया है, सेम ऐसा होगा, ऐसा नहीं है। डिस्क लाइक जो संरचना होती है उसके लिए रेटिकुलर वर्ड यूज किया इसने। और जो इसका आपको मैंने बताया था इस शेप के अंदर अंतःप्रद्रव्यी जालिका या तो आपको ऐसी देखने को मिलेगी, ठीक है। सिस्टर्नी, ये भी मैंने प्रॉपर सिस्टर्नी नहीं शो की, ये आप ऊपर से देख रहे हो, ये पूरा फोल्ड है। जैसे मान लो ये जो मैं बना रहा, जो जो डायग्राम बनाया मैंने इसको उठाया, उठा करके इसको उठा करके मैं यहाँ पे ऐसे लेके आ रहा हूँ। दोबारा देखें, इसको उठाया मैंने, उठा करके यहाँ लेकर के आ रहा हूँ, तो ये जो फोल्ड है ये फोल्ड ऐसे हैं, समझ आ रही है बात? तो पूरे नीचे तक है ये, ऐसा नहीं है कि सिर्फ ऊपर ऊपर से आप एनालाइज करो, ऐसे नहीं, सुपरफिशियल नहीं है, पीछे भी है ये, ये पूरा जो फोल्ड आपको दिख रहा है ऐसे, वो फैले हुए पीछे तक, तो ये सिस्टर्नी की फॉर्मेशन करते हैं। बट इसी का दूसरा पार्ट जो ट्यूबुलर वाला पार्ट जो है, ट्यूबुलर वाला पार्ट जो है, ये कैसी होती हैं, ट्यूब्यूल्स लाइक स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर जो एनसीईआरटी ने डिफाइन किया हुआ है इन दोनों के लिए एक टाइनी ट्यूबुलर स्ट्रक्चर लिख करके छोड़ा हुआ है, तो गड़बड़ मत करना। पहला पॉइंट ये आपको क्लियर होना चाहिए। सेकंड, गोल्जी बॉडी क्या होती है, डिस्क लाइक होती है। कैसी होती है, डिस्क लाइक। इसके इंटर पॉइंट फाइव से वन माइक्रोमीटर जो आपको एनसीईआरटी डिफाइन करती है वो आपको डाटा याद रखना है एज इट इज। ये कैसी होती है, रेटिकुलर स्ट्रक्चर। कैसी है, reticular. Third number, third point देखें, लाइसोसोम। लाइसोसोम के लिए लिखा है कि मेम्ब्रेन बाउंड, मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल, झिल्ली से घिरी हुई एक पुट्टिका जो, जो गोल्जी काय की संवेष्टन विधि के द्वारा बनती है, गोल्जी काय की पैकेजिंग की वजह से बनती है। झिल्ली से घिरी हुई पुट्टिका, क्या बोल रहा हूं मैं, झिल्ली से घिरी हुई पुट्टिका। अब इस पुट्टिका के अंदर, वेसिकल के अंदर क्या होगा, मटेरियल फिल होगा, वो प्रोटीन्स होंगे, वो प्रोटीन्स किसकी तरह बिहेव करेंगे, जल अपघटनी एंजाइम्स की तरह बिहेव करेंगे। ठीक है, कल मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, जिस तरीके से आप जो मैं बोल रहा हूं और आप देख रहे हैं तो वो दोनों चीजें मैच नहीं खा रही है, इस वजह से आप भूले हुए हैं, तो देख लें इसको एक बार कि लाइसोसोम के अंदर ये क्या है, प्रोटीन्स हैं, इसी की मैं बात कर रहा हूं, ये मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल्स। लास्ट जो इसके अंदर आपको देखना है रिक्तिका। रिक्तिका कैसा होता है, मेम्ब्रेन बाउंड स्पेस, झिल्ली से घिरा हुआ स्थान, मेम्ब्रेन बाउंड स्पेस। क्या बोल रहा हूं मैं, स्पेस, स्पेस मतलब स्थान, झिल्ली से घिरा हुआ स्थान। ठीक है, अब ये मेम्ब्रेन बाउंड स्पेस खाली है, रिक्तिका क्या होती है, खाली होती है, वो बाहर से जो भी सब्सटेंस आएगा उसको लेकर के ऑस्मो रेगुलेशन में, प्रासन नियमन में, संकुचनशील रसधानी की तरह कार्य कर सकती है, खाद्य रसधानी की तरह कार्य कर सकती है, वो सारे कार्य क्या होंगे इसके। तो एक बहुत अच्छा मैच द कॉलम बनता है, दे देगा चारों संरचनाएं और दे देगा ये चारों वर्ड। समझ आ रही है बात? ये क्वेश्चन पिछले दो साल से मैं लगातार बोल रहा हूँ कि आएगा आएगा, स्टिल अभी तक यहाँ से क्वेश्चन डिजाइन नहीं हुआ इन चारों को एक साथ लेकर के। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और मैच द कॉलम बहुत अच्छा डिजाइन होता है यहाँ पे, गड़बड़ मत करना। और एनसीईआरटी है, ये मत सोचना एनसीईआरटी, आप कहोगे सर एनसीईआरटी से बाहर, एनसीईआरटी से बाहर कुछ भी नहीं है, एनसीईआरटी है ये। और इसी चैप्टर के सबसे लास्ट लास्ट पैराग्राफ जाकर के देख लो आप, सबसे लास्ट लास्ट पैराग्राफ इसी चैप्टर का, जहां पे माइक्रोबॉडीज को डिफाइन किया हुआ है, उसमें क्या लिखा हुआ है, मेम्ब्रेन बाउंड माइन्यूट वेसिकल्स।
माइन्यूट, वहां पे लिखा हुआ मेम्ब्रेन बाउंड माइन्यूट वेसिकल्स, तो पता होना चाहिए, उसके बारे में भी पूछ लेगा। एक और ऐड कर दिया इसने माइक्रोबॉडीज और लिख दिया मेम्ब्रेन बाउंड माइन्यूट वेसिकल्स, झिल्ली गिरी, से घिरी हुई छोटी छोटी जो है पुट्टिकाएं, लिखा हुआ है फर्स्ट लाइन उसकी, जाकर के देख लो आपको पता चल जाएगा। <clears throat> सबसे लास्ट लास्ट पैराग्राफ इस चैप्टर का, सबसे लास्ट पैराग्राफ, उसमें लिखा होगा पहली पहली लाइन ही, ये मेम्ब्रेन बाउंड माइन्यूट वेसिकल्स हैं, सूक्ष्म। <clears throat> अब आप कहोगे सर ये ऐसे कैसे याद होगा, ये ऐसे ही याद करना है, समझ आ रही है बात, ये ऐसे ही याद करने पड़ेंगे आपको। एक बात और बताऊं, राइबोसोम की फर्स्ट लाइन जाकर के देखना, राइबोसोम की फर्स्ट लाइन जाकर के देखना क्या लिखा हुआ है, झिल्ली रहित, झिल्ली रहित ग्रेनुलर स्ट्रक्चर। क्या है वो? ग्रेनुलर स्ट्रक्चर, ग्रेन्यूल लाइक जो स्ट्रक्चर बनाता है, झिल्ली रहित granular structure. First first line किसकी आपकी? राइबोसोम की। तो ये मैच द कॉलम बहुत अच्छा बनता है, मैच द कॉलम बहुत अच्छा बनता है, समझ आ रही है बात। मेम्ब्रेनलेस ग्रेनुलर स्ट्रक्चर, पैलाडे ने इसकी डिस्कवरी की थी। तो बहुत यानी कि इंपॉर्टेंट क्या है, यही तो इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी के अंदर आपको सर एनसीईआरटी से कहाँ से क्वेश्चन बनेगा, यहाँ से क्वेश्चन बनता है और बहुत अच्छा बनता है, अच्छे अच्छे से हो जाते हैं इसके अंदर रेटिकुलर वर्ड के साथ में। तो ध्यान रख लेना, इसको गड़बड़ मत करना। ये सारे पॉइंट जो है मैंने आपको इनके रिगार्डिंग कहाँ से क्वेश्चन डिजाइन हो सकता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो सारे आपको आपसे डिस्कस कर लिए। अब आ जाइए वन बाय वन इनको अपने पढ़ते हैं। सबसे पहले अंतःप्रद्रव्यी जालिका। अब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, अच्छे से आप एनालाइज करें। अंतः एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, बता सकते हो किसने इसकी डिस्कवरी की थी? सबसे पहले इसने किसको देखा था? पोर्टर ने देखा था। पोर्टर ने सबसे पहले इसको डिस्कवर किया था। सुने, <clears throat> मेरा कंसर्न यहाँ पे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की स्ट्रक्चर तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। मेरा कंसर्न यहाँ पे आर ई आर से है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इन दोनों को आपको अच्छे से पढ़ना है। होता क्या है, आप कहेंगे सर आ, हमें एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़नी ही क्यों है? पढ़नी इस वजह से है क्योंकि आपके सिलेबस में है, अंतःझिल्लिका तंत्र का पार्ट है ये। बट एक छोटा सा पॉइंट आप इसके अंदर अच्छे से एनालाइज करें कि ये रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दोनों क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आप कहेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों? फर्स्ट नंबर में पॉइंट यहाँ पे लिख रहा हूं, ये क्या करती है, प्रोटीन सिंथेसिस करवाती है। क्या करवाती है? Protein synthesis. अब प्रोटीन के बिना पूरी सेल का कोई वर्चस्व ही नहीं है। और ये क्या करती है, लिपिड सिंथेसिस। आप सबसे पहले ये सोचें कि लाइपोप्रोटीन के बिना क्या कोशिका की कोशिका झिल्ली बन सकती है? नहीं बन सकती। लिपिड और प्रोटीन ही तो है सब कुछ।
इस नेचर के अंदर बिना लाइपोप्रोटीन कुछ हो ही नहीं सकता। पेप्टिडोग्लाइकेन आप बोलते हो, लाइपोपॉलीसैकेराइड आप बोलते हो, लाइपोपॉलीसैकेराइड आप बोलते हो, पेप्टिडोग्लाइकेन आप बोलते हो, ग्लूकोज और प्रोटीन, लिपिड और ग्लूकोज, पॉलीसैकेराइड है वो, लाइपोपॉलीसैकेराइड, पेप्टिडोग्लाइकेन। मैंने लाइपोप्रोटीन नहीं बोला है यहाँ पर, ध्यान रखना, गड़बड़ मत करना। ये तो मैंने बैक्टीरिया की मेम्ब्रेन के अंदर बता रहा हूँ कि इस नेचर के अंदर कुछ भी हो पर इनके बिना आपका काम नहीं चल सकता, प्रोटीन के बिना तो बिल्कुल नहीं चल सकता। <clears throat> लिपिड एंड प्रोटीन, ये दोनों आप अच्छे <coughs> अच्छे से ध्यान रखें। R E R, R E R जो होती है वो आपको किस फॉर्म में देखने को मिलती है? वो आपको सिस्टर्नी की फॉर्म में देखने को मिलेगी, सिस्टर्नी की फॉर्म में आपको देखने को मिल जाएगी, या फिर वो आपको वेसिकल्स की फॉर्म में, पुट्टिकाओं की फॉर्म में आपको देखने को मिल जाएंगे। आप कहेंगे सर पुट्टिकाओं की फॉर्म में, यस, बताऊंगा कैसे। और थर्ड नंबर, थर्ड नंबर जो है वो ये यहाँ पे आपको नलिका की फॉर्म में, ट्यूब्यूल्स की फॉर्म में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की अगर बात करें तो मैक्सिमम आपको कहाँ देखने को मिलेगी, क्योंकि इसका काम क्या है, प्रोटीन को सिंथेसिस करना। इसका वर्क क्या है, प्रोटीन को सिंथेसिस, और उसका वर्क क्या है, लिपिड को। अब प्रोटीन सिंथेसिस करने वाली जो संरचनाएं हैं, लाइक प्रोटीनेशियस हार्मोन हो सकते हैं, प्रोटीनेशियस हार्मोन हो सकते हैं। अगर मैं बोलूं पेंक्रियाज, अग्नाशय, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए कि मैं क्या बोल रहा हूं। इंसुलिन, ग्लूकागोन, ये सारे क्या हैं, पेप्टाइडल हार्मोन है, और वहां पे आपको रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ज्यादा देखने को मिलेगी उन कोशिकाओं में। अग्नाशय के अंदर जब अल्फा बीटा गामा सेल्स आप सोचते हो, उसका जो अंतःस्रावी पार्ट है और उसका बहिःस्रावी पार्ट अलग होता है। बहिःस्रावी के, बहिःस्रावी जो डाइजेस्टिव सिस्टम में काम करता है, और अंतःस्रावी आपकी पूरी बॉडी के अंदर इंसुलिन, ग्लूकागोन, सोमैटोस्टेटिन ये प्रोवाइड करता है। तो सुने आप, अग्नाशय जितनी भी, ये तो मैंने एक लिखा है, उसके अलावा जितनी भी अंतःस्रावी ग्रंथियां हैं सभी के अंदर आर ई आर तो मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि वो प्रोटीन बनाएगा। प्रोटीन वाली जितनी भी, देखो दो तरह की अंतःस्रावी ग्रंथियों का मेनली दो तरह का सिक्रीशन हो सकता है। हार्मोन मेन दो तरीके के हो सकते हैं, या तो वो लिपिडिक नेचर होंगे, लिपिडिक या स्टीरॉइड, या फिर होंगे पेप्टाइडल नेचर के। उसके अलावा भी होते हैं प्रोटीनेशियस नेचर के, जिसमें अमीनो एसिड डिराइव है, तो वो कैसे प्रोटीनेशियस नेचर के ही है। अमीनो एसिड डिराइव जैसे एड्रीनलिन, नॉर एड्रीनलिन आप बोलते हो, वो क्या होते हैं, कैटकोलामीन्स जिनको बोलते हैं, वो अमीनो डिराइव। अमीनो का मतलब क्या, अमीनो एसिड से ही तो बनते हैं वो। तो अमीनो एसिड क्या है, प्रोटीन। अमीनो एसिड मिलकर के क्या बनाते हैं, प्रोटीन। तो अल्टीमेटली घूम फिर करके आप प्रोटीन और लिपिड पे आ जाते हो, ठीक है। तो जितनी भी अंतःस्रावी ग्रंथियां आपकी बॉडी के अंदर प्रेजेंट है, चाहे वो थायराइड हो, चाहे वो पिट्यूटरी हो, पीयूष ग्रंथि हो, चाहे वो पीनियल ग्रंथि हो, चाहे वो एड्रीनलिन हो, एड-, एड्रिनल ग्रंथि हो, चाहे वो अग्नाशय हो, चाहे वो वृषण हो, या फिर ओवरी हो, अंडाशय हो, या फिर उसके अलावा <clears throat> थाइमस ग्लैंड हो, पैराथायराइड ग्लैंड हो, कुछ भी हो, ये सारी क्या है, अंतःस्रावी ग्रंथि। आप कहोगे सर हमें याद करना है क्या ये सब कुछ? हाँ याद करना है। कैसे याद रहेगा बता देता हूँ। चैप्टर नंबर 22 में जितनी भी ग्रंथियां दी हुई हैं सारी अंतःस्रावी हैं।
चैप्टर का नाम ही क्या है? Chemical coordination and integration. Chapter number 22 NCERT का 22 नंबर जो चैप्टर दिया उसमें जितनी भी ग्रंथियों के नाम दिए हैं सभी के सभी कैसी हैं? अंतःस्रावी हैं। नो डाउट उसमें से कुछ ग्रंथियाँ ऐसी भी है जो अंतःस्रावी के साथ साथ बहिस्रावी भी हैं। समझ आ रही है बात? लाइक पेंक्रियाज वहाँ पे दिया हुआ, गोनेड्स दिए हुए हैं, गोनेड्स भी बहिस्रावी भी होते हैं, अंतःस्रावी भी होते हैं। ओवरी और, अ, जो टेस्टिस हैं, वृषण और अंडाशय जो होते हैं वो अंतःस्रावी बहिस्रावी दोनों होते हैं। सेम पेंक्रियाज भी अंतःस्रावी और बहिस्रावी दोनों होते हैं। इसी वजह से सबसे लास्ट में दिया है उनको उस चैप्टर के अंदर, सबसे लास्ट में दिया हुआ इन तीनों को, प-, पहले अग्नाशय, फिर वृषण और फिर फर्दर अंडाशय, फिर फर्दर कुछ टिश्यूज जो आपके, जो आपके स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक पिट, जो गर्त प्रेजेंट होते हैं ना स्टमक के अंदर, जिसमें गैस्ट्रिन को सिक्रेट करने वाली जी सेल्स होती हैं, वो भी अंतःस्रावी सेल की तरह काम करते हैं। गोबलेट सेल, येलो, कलश कोशिकाएँ, क्या बोलते हो? कलश कोशिकाएँ, चषक, कलश कोशिकाएँ वर्ड यूज किया जाता है, कलश कोशिकाएँ, चषक, गोबलेट सेल लिख देता हूँ मैं, गोबलेट सेल, ये भी याद रहना चाहिए आपको। पेंक्रियाज, आप कहेंगे सर आप तो जो है बिल्कुल ही गोबलेट वर्ड जो है वो ज़्यादा बेटर रहेगा, नोट कर लें आप इसको, कोई दिक्कत नहीं है। <coughs> समझ आता है ये आपको कि क्या ये कलश कोशिकाएँ और, अ, इन सभी, मेरा कंसर्न है आपको रटवाने से नहीं है ये चीज़ें, आपको समझ में आना चाहिए कि जहाँ स्रावण का पार्ट होगा वहाँ पे आपको आर ई आर और एस ई आर चाहिएगी चाहिएगी। स्टीरोइडल हार्मोन की अगर बात करें, स्टीरोइडल हार्मोन की अगर बात करें तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स एंड आपका, अ, एंड्रोजन्स जो होते हैं, इसमें ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, ग्लूको वैसे सभी जितने भी कॉर्टिकॉइड्स हैं सारे कैसे होते हैं, स्टीरोइडल नेचर के होते हैं। Gonads, testosterone, estrogen steroidal nature के हैं, समझ आई बात। और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ इसके अलावा एड्रिनल, एड्रिनल ग्रंथि, एड्रिनल ग्लैंड के अंदर जो इसका कौन सा पार्ट, एक होता है इसका कोर्टेक्स वाला पार्ट, एक होता है इसका मेडुला वाला पार्ट। मेडुला वाले पार्ट को तीन भागों में बांटा जाता है, मेडुला वाले पार्ट को तीन भागों में, कोर्टेक्स तो बाहर वाला हो गया और इनर साइड में कैसा होता है इसका मेडुला पार्ट <clears throat> होता है कि नहीं होता है, मेडुला वाले पार्ट को तीन भागों में बांटा जाता है। वेरी गुड, सुन लें आप, कोर्टेक्स रीजन को जो है तीन भागों में बांटा जाता है। इससे पता चल रहा था कि किसी की जो है रिवर्ट कुछ आ नहीं रहा है। कोर्टेक्स वाले पार्ट जो होता है इसके तीन भागों में होता है, जोना ग्लोमेरुलोसा, जोना फैसिकुलेटा और जोना रेटिकुलेटा। तीन वर्ड तो याद होंगे ना। ईएमपी जानते हो, ईएमपी पाथवे जो आपको बताया था, ईएमपी, Embden Meyerhof Parnas pathway, endometrium, myometrium, perimetrium. Glomerular filtration rate, zona glomerulosa, zona fasciculata, zona reticulata, याद रख लेना।
इसके अलावा लिपिड के अलावा NCERT का लिख देता हूं मैं, स्टीरॉइड, स्टीरॉइडल सिंथेसिस। आप कहेंगे सर इतना ही बताएंगे क्या एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में? इतना याद हो जाए काफ़ी है। एस्ट्राडायोल जो होता है स्टीरॉइडल हार्मोन है, कोलेस्ट्रॉल से डिराइव्ड होता है, 18 कार्बन होते हैं उसमें। सुने, एक छोटा सा पॉइंट आपको बता देता हूँ, आपका जो कंसर्न है इधर देखें जल्दी से क्विक। आज के बाद गड़बड़ मत करना। वैसे इसको मैं और डिटेल बता सकता हूँ, प्रेगनेनोलोन, प्रोजेस्टेरोन, ये लो। आप कहोगे सर हमारे काम का है क्या? काम का है। प्रोजेस्टेरोन फीमेल्स के अंदर देखने को मिलता है आपको, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन ओवरी के अंदर अंडाशय में प्रोजेस्टेरोन आपको देखने को मिलता है, जिसको प्रेगनेंसी हार्मोन बोलते हैं प्रोजेस्टेरोन को। प्रोजेस्टेरोन से ही आपका क्या बनता है? एल्डोस्टेरोन। क्या बनता है? एल्डोस्टेरोन। जानते हो एल्डोस्टेरोन कहाँ होता है? एल्डोस्टेरोन एड्रिनल ग्लैंड जो है एल्डोस्टेरोन का स्राव करती है। एल्डोस्टेरोन एड्रिनल ग्लैंड मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स क्या होते हैं? एल्डोस्टेरोन ही तो है मिनरलोकॉर्टिकॉइड। प्रोजेस्टेरोन से ही आपका बनता है टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन। प्रोजेस्टेरोन से ही आपका बनता है कॉर्टिसोल। कॉर्टिसोल याद आया? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। प्रोजेस्टेरोन से ही बनता है एस्ट्रोजन। और टेस्टोस्टेरोन के बाद अगर मैं इसको आगे की तरफ लेकर जाऊं, एस्ट्राडायोल, हिंदी में लिख दिया वैसे मैंने ये सारा सब कुछ, आपको समझ आ जाना चाहिए क्या क्या है ये। ये लीजिए, aldosterone second number, testosterone third number, cortisol fourth number, estrogen five number, एस्ट्राडायोल। अब आज के बाद कभी गड़बड़ मत करना। क्यों कोलेस्ट्रॉल अपने लिए इंपॉर्टेंट है? कोलेस्ट्रॉल तो जम जाता है ना, बोलते हैं ना कि वेसिकल्स के अंदर जाकर के कोलेस्ट्रॉल जम जाएगा अंदर, वो ज़्यादा होगा तो जाकर के जो है उसका जमाव होगा। एक नॉर्मल अमाउंट के अंदर अपने को कोलेस्ट्रॉल रिक्वायर्ड है। अगर कोलेस्ट्रॉल नहीं हुआ तो सोच लो आप क्या क्या होने वाला है। ये 27 कार्बन का जो आपको दिख रहा है ना एक कोलेस्टेरॉल, 27 कार्बन का, आप कहेंगे सर 27 कार्बन का कैसे है? चैप्टर नंबर 9 जैव अणु, पेज नंबर 1 2 3 4, 1 2 3 4, 4 नंबर पेज, डायग्राम दिया हुआ है इसका, जाकर के गिन लेना, काउंट कर लेना, 27 कार्बन मिलेंगे। उसके बाद प्रेगनेनोलोन, फिर प्रोजेस्टेरोन, यहाँ से आते नीचे नीचे आते होते हुए कार्बन जो होते हैं वो कम होते जाते हैं। आपको पता होना चाहिए पूरा कंप्लीट लीनिएज। आप कहेंगे सर इसका क्या बेनिफिट है? बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। आपको पता चल गया कि ये सारे के सारे किस नेचर के हैं, स्टीरोइडल नेचर के। जितने भी यहाँ पे हार्मोन लिखे हैं सारे कैसे हैं, स्टीरोइड, स्टीरोइडल नेचर के हैं। ये क्यों बताया मैंने आपको, आपका कंसर्न था। प्लस यहाँ ये सब कुछ स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, चिकनी अंतःपर्दवी जालिका, जहां जहां ये बन रहे हैं वहां वहां क्या होंगी, ज़्यादा होंगी। तो I think general बता दिया आपको मैंने अंतःपर्दवी जालिका के बारे में। NCERT के अंदर इतना ही डिफाइन किया हुआ है, इतना ही आपको पढ़ना है, इसके अलावा एक्स्ट्रा के अंदर नहीं पढ़ना है। आप कहेंगे sir what is, what about the sarcoplasmic reticulum, muscles जब पढ़ाऊंगा मसल्स के अंदर इन डिटेल वहीं आपको जो है उसको एनालाइज करवा दूंगा, फालतू के अंदर इसको खींचने का कोई मतलब नहीं है। <clears throat> ठीक है, नेक्स्ट नोट कर लिया I think आप लोगों ने, ये अच्छे से एनालाइज करें इसको। नेक्स्ट जो आपको इसके अंदर सेकंड पढ़ना है, हाँ जी, कौन सी अंतःझिल्लिका तंत्र के अंदर कौन सा पार्ट है सेकंड? गोल्जी काय, गोल्जी बॉडी। गोल्जी बॉडी की डिस्कवरी किसने की थी? क्या? अट्ठानवे। पहले क्या बोला था? कैमिलो गोल्जी, अठारह सौ अट्ठानवे। एक रफ स्ट्रक्चर बनाई है आपके सामने। इस रफ स्ट्रक्चर के अंदर ये क्या है इसकी सिस फेस, ये क्या है इसकी कन्वेक्स, क्या होती है उत्तल, सिस फेज, कन्वेक्स फेज, या फिर इसी को बोलते हैं forming face. Forming face, face का मतलब होता है सतह, सिस सतह या फिर उत्तल सतह या फिर फॉर्मिंग फेस। ये क्या है इसकी ट्रांस फेस, ट्रांस फेस बोल सकते हो आप, या फिर मैच्योरिंग फेस बोल सकते हो, मैच्योरिंग फेस, या फिर इसी के लिए क्या वर्ड यूज किया जा सकता है, कनकेव। उत्तल अवतल तो जानते हो ना, उत्तल अवतल जानते हो ना? ये, ये क्या है, उत्तल है अवतल है, और ये क्या है, उत्तल अवतल तो जानते हो ना? ये उत्तल है, ये अवतल है, वो उत्तल है, ये अवतल है, ये अवतल है, ये उत्तल है, ठीक, ऐसा ही होता है ना। वक्रता त्रिज्या वाली सीधी निकल जाती है, वो कहानियां नहीं बता रहा हूँ, सुनो आप, एक छोटा सा पॉइंट बता रहा हूँ, उत्तल अवतल आ गया तो सुन लीजिए आप। आज के बाद कभी मत भूलना, ये मत सोचो फिजिक्स स्टार्ट कर दिया है, बायो ही है। और कल परसों ही मैंने आपको बताया था, बिना भौतिक विज्ञान आप जीव विज्ञान नहीं समझ सकते। इन सभी का ओरिजिन अलग अलग है, बट फंक्शन क्या है, एक जगह पहुंच गई है, एक जगह ये समवृत्ति। ऐसे अंगों को क्या बोला जाता है, जिनका ओरिजिन क्या होता है अलग अलग, कार्य क्या होते हैं समान, और जिनका उद्भव सेम होता है, उत्पत्ति समान होती है, और कार्य क्या होते हैं अलग अलग, क्या होते हैं समजात। तो इससे हमेशा माइंड में रहना चाहिए ये डायग्राम। समझ आ रही है बात, गड़बड़ मत करना, उत्तल अवतल। अब जब भी उत्तल अवतल वर्ड आएगा ये जरूर याद आएगा आप लोगों को।
इधर देख लो अब यहाँ से क्या होंगे, नंबर ऑफ प्रोटीन्स आएंगे। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, प्रोटीन्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। सेकंड नंबर ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये रिप्रेजेंट करता है लिपिड्स को। किसको रिप्रेजेंट कर रहा है ये, लिपिड को। लिपिड इनर साइड में एंट्री ले रहे हैं, प्रोटीन्स एंट्री ले रहे हैं, लिपिड्स एंट्री ले रहे हैं, प्रोटीन एंट्री ले रहे हैं, ठीक है। अब ये क्या करेगा, उन वेसिकल्स को पैक करेगा। सबसे पहला वर्क क्या है इसका, पैकेजिंग। यहाँ पे मान लीजिए इसने क्या किया है, लिपिड को पैक किया है, उधर वाली साइड इसने किसको पैक किया है, प्रोटीन को पैक किया है। सबसे पहला वर्क क्या है इसका, पैकेजिंग। पैकेजिंग से क्या बनाएगा ये, छोटी छोटी पुट्टिकाएं, ऐसी पुट्टिकाएं जिनके अंदर लिपिड्स प्रेजेंट होंगे, ऐसी पुट्टिकाएं जिनके अंदर प्रोटीन्स प्रेजेंट होंगे। और ये क्या करेगा, पोस्टमैन। आप इसको क्या बोलते हो, पोस्टमैन। पोस्ट करेगा इस पर्टिकुलर वेसिकल को, एक कोशिकांग को भी दे सकता है, किसी अदर सेल ऑर्गेनेल को भी दे सकता है। मान लीजिए यहाँ पर प्रेजेंट जो ये, ये जो लिपिड है, इसने जो लिपिड को पैक किया है, ये लिपिड किसका है, माइटोकॉन्ड्रिया का है। और मान लीजिए यहाँ पर जो इसने प्रोटीन को पैक किया है, ये जो प्रोटीन पैक किया है, ये प्रोटीन किसका है, न्यूक्लियस का। तो आपको पता होना चाहिए इसका पाथवे क्या होगा, ये कहाँ चला जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया के पास, जहां माइटोकॉन्ड्रिया सेल के अंदर प्रेजेंट होगा। मान लीजिए यहाँ एक माइटोकॉन्ड्रिया है, ठीक है, तो ये कहाँ जाएंगे, इस माइटोकॉन्ड्रिया की तरफ जाएंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए ये दोनों किसके लिए, न्यूक्लियस के लिए, तो ये सेल का न्यूक्लियस मान लीजिए यहाँ पे, ये क्या है, न्यूक्लियस, तो ये कहाँ चला जाएगा, न्यूक्लियस के अंदर। अपने आप जाते हैं, क्यों, क्योंकि इन पे टैगिंग है। क्यों, क्योंकि इन पे क्या है, टैगिंग है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से क्रिस्टल क्लियर हो जाना चाहिए, क्यों ये न्यूक्लियस के अंदर जा रहा है, क्यों ये फर्दर जो है आपके, अ, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जा रहे हैं, क्योंकि गोल्जी बॉडी जो होता है इनकी संवेष्टन विधि के थ्रू इनको पैक तो करता ही करता है, पैक करने के साथ साथ उस पर टैग लगाता है। क्या लगाता है, टैग लगाता है, जिससे उसको एक दिशा मिलती है, ये समझ सकते हो, एक एड्रेस मिलता है कि हाँ इस एड्रेस पे ही ये फर्दर ये पुटिका जाएगी। ये कोशिका के बाहर भी जा सकती है, ये देखो ये कोशिका, कोशिका के बाहर भी जा सकती है। मान लीजिए क्या है कि कोशिका झिल्ली की आपकी बाउंड्री, इस बाउंड्री से बाहर भी जा सकती है। एड्रेस अगर दूसरे घर का हो तो ये अपने घर के अंदर ही किसी दूसरे रूम में ना जा करके घर से बाहर जाएगी। पता है ना, एक कोशिका, उस कोशिका के अंदर खूब सारे कोशिकांग आपको देखने को मिल रहे हैं, वो क्या है, इस पूरे घर के अंदर अलग-अलग जो रूम है उसके अंदर का एड्रेस ना हो, कोशिका के बाहर का पड़ोसी का एड्रेस हो तो पड़ोसी वाली कोशिका में जाएगी ना, तो वो एड्रेस कौन लगाता है, गोल्जी बॉडी। कौन लगाता है, गोल्जी बॉडी। कई बार होता है कोशिका जो होती है वो अपने प्रोटीन सिंथेसाइज नहीं कर पाती है, अपने लिपिड सिंथेसाइज नहीं कर पाती है। आप कहेंगे सर ऐसे कैसे, कोई एग्जाम्पल तो बताओ। चालनी नलिका सुना है कभी? चालनी नलिका का कार्य कौन करता है? उसकी सहचर कोशिकाएं। क्यों भाई चालनी नलिका, समझ आ रही है बात? अब चालनी नलिका का मैं न्यूक्लियस उसमें नहीं होता है, चालनी नलिका से अगर मैं न्यूक्लियस बाहर निकालूं, न्यूक्लियस बाहर निकालूं तो आपको I think पता होगा कि मान लीजिए ये कोशिका, ये कोशिका का न्यूक्लियस, न्यूक्लियस मैं बाहर निकाल रहा हूं तो इससे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम तो अटैच है, ये बाहर निकाला तो ये भी गया, ये गया तो गोल्जी बॉडी भी गई। समझ आ रही है बात? यही काम तो आरबीसी के साथ होता है।
आरबीसी में न्यूक्लियस भी एब्सेंट होता है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी नहीं है, गोल्जी बॉडी भी नहीं है, माइटोकॉन्ड्रिया भी नहीं है, क्योंकि ये सारे जो सिंक्रोनाइज फैशन के अंदर वर्क कर रहे होते हैं, बड़े जो सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं, बड़े बड़े कोशिकाएँ जो होते हैं, उन सभी को बाहर निकाल देती है लाल रक्त कणिकाएँ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हीमोग्लोबिन भरा जा सके। यहाँ पर भी पूरा काम कौन करता है? चालनी नलिका का सहचर कोशिकाएँ करती है, तो उनमें क्या मिलेगा? उनसे कुछ ना कुछ तो प्रोटीन वगैरह आने चाहिए, वरना चालनी नलिका क्या रहेगी, चालनी नलिका काम ही नहीं कर पाएगी। तो वो प्रोटीन जो मैं यहाँ बोल रहा हूँ आपको कि कोशिका की ये बाउंड्री से बाहर जो जाता है, तो ये पॉइंट आपका क्लियर हो जाना चाहिए। समझ आ रही है बात? क्यों एक कोशिका से बाहर आपको कुछ और <clears throat> पादप कोशिका का तो एग्जाम्पल आपने दे दिया, जंतु कोशिका के बारे में क्या? जंतु कोशिका के बारे में क्या? एक बॉडी के अंदर फॉरेन पार्टिकल एंटीजन आया हुआ है, एक एंटीजन आया हुआ है, उस एंटीजन को मारने के लिए जो आपकी इम्यून सेल्स जो होती हैं, वो इम्यून सेल्स जो सिक्रीट करती हैं उसको मारने के लिए, क्या उसको अंदर खींच के लेकर आती है? पहले पहले तो बहुत कोशिश करती है कि मैं उसको खा जाऊँ, पर वो खा ही नहीं पाती है सेल, तभी क्या बनती है? एंटीबॉडीज। जब एंटीबॉडीज बनी तो बाहर ही कोशिका बाहर की तरफ उसको स्रावित करेगी और जाकर के वो इन्वेड करते हैं। समझ आ रही है बात? तो वो भी स्रवण का कार्य है। बहुत सारे हैं। आप कहेंगे सर हमें तो फिर भी नहीं समझ आया, हमें तो फिर भी समझाओ। सुने आप, अभी एग्जाम्पल दिया अंतःस्रावी ग्रंथियां, स्वेट ग्लैंड्स, पसीने की जो आपकी सफेद ग्रंथियां जिसको बोलते हैं, sebaceous gland, serum gland, mammary glands, सारी क्या हैं? स्रवण कंसर्निंग ही तो है, समझे आप? तो वो ध्यान रखना सारे पॉइंट, गड़बड़ मत करना। I think ये आपको समझ आया होगा। मेन पॉइंट आपको ये बताने से है कि <laughs> सिस फेज से हमेशा क्या होती है? एंट्री होती है। फॉर्मिंग फेज से हमेशा क्या होगी? एंट्री। और कन्वेक्स जो इसकी अवतल सतह है या फिर इसकी <laughs> ट्रांसफेज या फिर परिपक्वन सतह जो होती है वहां से क्या होता है? एग्जिट। और आपको ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि what is glycolipid, glycoprotein. ये फर्दर किसकी, यहाँ पे जो पैक्ड है वो क्या है? ग्लाइकोलिपिड है। यहाँ पे जो आया था वो क्या था? लिपिड। वो क्या था? लिपिड। ये क्या था? प्रोटीन। और अब यहाँ पर जो प्रेजेंट है इसके अंदर वो क्या है? ग्लाइकोप्रोटीन। ये क्या है? ग्लाइकोप्रोटीन। आपको अच्छे से पता होना चाहिए ग्लाइकोप्रोटीन। और यहाँ जो प्रेजेंट है वो क्या है? ग्लाइको ग्लाइकोलिपिड। ठीक है, I think ये आपको क्लियर हुआ होगा <coughs> गोल्जी बॉडी के बारे में। संवेष्टन विधि के द्वारा पैकेजिंग का इसका क्या है? ग्लाइकोलिपिड ग्लाइकोप्रोटीन को बनाता है। ग्लाइकोलिपिड की फॉर्मेशन को ग्लाइकोसाइडेशन बोलते हैं एंड ग्लाइकोप्रोटीन की फॉर्मेशन को ग्लाइकोसाइलेशन बोला जाता है। I think इतना क्लियर होगा। नेक्स्ट क्या पढ़ना है इसके अंदर? लाइसोसोम, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइसोसोम। आपको पहली पहली लाइन जो है मैं बता देता हूं, ये कोशिका की शब्द निकलें तो सोच समझ के निकलें। लाइसोसोम जो होता है वो कोशिका की आत्मघाती थैली, सुसाइडल बैग जो होता है उसकी तरह कंसीडर होता है। सुन लें आप। लाइसोसोम की अगर बात करते हैं तो लाइसो लाइसोसोम की डिस्कवरी जो है साइंटिस्ट डी डुए, डी डुए ने की थी इसकी जो डिस्कवरी, याद नहीं रखना है, बता दिया आप लोगों को। लाइसोसोम है क्या? लाइसोसोम गोल्जी बॉडी की पैकेजिंग से बनता है। किससे बनता है? गोल्जी बॉडी के संवेष्टन विधि से, गोल्जी बॉडी के संवेष्टन के द्वारा एक झिल्ली, एकल झिल्ली आवृत कोशिकांग, एकल झिल्ली आवृत कोशिकांग। इसके अंदर आपको क्या देखने को मिलते हैं? नंबर ऑफ प्रोटीन्स। क्या देखने को मिलेंगे? नंबर ऑफ प्रोटीन्स। अलग अलग तरह के जो है प्रोटीन्स मैंने इसमें बना दिए। आप कहेंगे सर ये तो एकल झिल्ली से आवृत था। हाँ, एकल झिल्ली से ही आवृत है, वो आपको दिख नहीं रहा है ढंग से, आप देखें एकल झिल्ली से आवृत। लाइसोसोम जो होता है इसके अंदर मिलने वाले जो एंजाइम्स होते हैं वो कैसे होते हैं? जल अपघटनी एंजाइम्स। क्या बोलते हैं इनको? जल अपघटनी एंजाइम, या फिर इन्हीं के लिए वर्ड यूज कर सकते हो आप हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स। ठीक है। सेकंड, कौन कौन से एंजाइम्स आपको देखने को मिलेंगे इसके अंदर? कार्बोहाइड्रेटेज, प्रोटीएज, लाइपेज, न्यूक्लिएज। I think ये फोर आपको अच्छे से समझ आए होंगे। ये क्या हैं? जल अपघटनी एंजाइम्स। कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने वाला, प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाला, लिपिड को डाइजेस्ट करने वाला और न्यूक्लिक अम्ल को डाइजेस्ट करने वाला। ये फोर जो है आपको अच्छे से पता होने चाहिए। ठीक है। <clears throat> लाइसोसोम के रिगार्डिंग अब सुने, लाइसोसोम के अंदर मिलने वाले जितने भी एंजाइम्स हैं ये किस पे काम करते हैं? ये अम्लीय पीएच पे काम करते हैं। किस पे काम करते हैं? अम्लीय पीएच पे काम करते हैं। लेस देन सेवन अगर पीएच होगी, लेस देन सेवन अगर पीएच होगी तो ही ये वर्क करेंगे, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेंगे। अम्लीय पीएच पे सारे काम करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। कई बार आता है कि इसके जो एंजाइम्स हैं, अगर इन सभी की मैं बात करूं, ये पीएच इनकी अगर मैं बढ़ा देता हूं, इनकी पीएच अगर मैं बढ़ा दूं, लाइसोसोम वाले की बात कर रहा हूं, ऐसा मत सोचना कि डाइजेशन के अंदर तो सर प्रोटीएज एसिडिक पीएच पे भी काम करता है, इंटेस्टाइनल लाइपेज जो होता है या फिर पैंक्रियाटिक लाइपेज जो आपके अग्नाशय से मिलने वाला लाइपेज है, जो आपके आंत्र से मिलने वाला जो लाइपेज है, वो तो सारे एल्केलाइन मीडिया के अंदर काम करते हैं, सात पॉइंट आठ होती है वहां पे पीएच, समझ आ रही है बात, सेवन पॉइंट एट पीएच। और फिर यहाँ पे ऐसा क्या, ये तो कोशिका के अंदर <laughs> मिलने वाला कोशिकांग है, समझ आ रही है बात। इसके अंदर जो आपको पीएच देखने को मिलेगी, इसके अंदर जो आपको पीएच देखने को मिलेगी वो क्या होगी, पीएच देखने को मिलेगी वो क्या होगी, लेस देन सेवन। अब लेस देन सेवन कुछ भी हो सकती है, वैसे आपको मतलब फाइव, फाइव टू सिक्स के अराउंड जो होती है उस पीएच पे बेस्ट वर्क करता है ये, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। इसको क्या बोला जाता है, कोशिका की आत्मघाती, आत्मघाती थैली, सुसाइडल बैग। क्लियर है आप सभी को? बनता कैसे है वो लाइन मैं फिर से यहाँ पे लिख देना चाह रहा हूं ताकि आपको पता चल जाए। मेम्ब्रेन बाउंड वेसिकल, ये क्लियर हुआ आप लोगों को? ठीक है, जनरल थोड़ा थोड़ा पॉइंट ही बता रहा हूं, जो कल एक साथ बताए थे उनको थोड़ा सा डिफाइन कर रहा हूं। नेक्स्ट क्या पढ़ना है आपको, रिक्तिका, वैक्यूल। क्या है? वैक्यूल। अच्छे से एनालाइज कर लें रिक्तिका को। पादप कोशिका के अंदर आपको बड़ी देखने को मिलेगी। पादप कोशिका के अंदर कैसा हो-, कैसी होती हैं ये, साइज के अंदर इनका साइज क्या होता है, बहुत बड़ा होता है। अराउंड नाइन्टी परसेंट जो है उसका आयतन कवर कर लेती है, नाइन्टी परसेंट बाय वॉल्यूम जो है उसका कवर कर लेती हैं ये प्लांट सेल के अंदर, ठीक है। प्लांट सेल की अगर एक मैं बात करता हूँ, इधर बना ही लेते हैं आप अच्छे से देख लें, ये इसका न्यूक्लियस जो पेरिफेरी पे प्रेजेंट होगा, उसके अलावा आपको यहाँ पर रिक्तिकाएं जो हैं दिख रही हैं, कैसी हैं, एक प्लांट सेल, प्लांट सेल के अंदर आपको थ्री जो है रिक्तिका देखने को मिल रही होंगी। आप कहेंगे सर कहाँ है, अभी बताता हूँ। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, रिक्तिका को। इसी वजह से इसका जो न्यूक्लियस है वो कहाँ चला जाता है, ये क्या है, न्यूक्लियस पेरिफेरी पे, परिधीय होता है। पादप कोशिका के अंदर न्यूक्लियस कैसा होता है, परिधीय होता है, जबकि जंतु कोशिका में सेंट्रल, सेंटर में होता है। जो ये चीज़ आप अच्छे से ध्यान रखें। होता क्या है कि नाइन्टी परसेंट जो है इसका वॉल्यूम आप देखें पूरा कंप्लीट किसने कवर किया हुआ है, रिक्तिकाओं ने कवर किया हुआ है। रिक्तिकाएं जो होती है इसको एकल, एकल झिल्ली से आवृत, क्या है ये, एकल झिल्ली आवृत कोशिकांग है। आपको मैं बताता हूँ अंतःझिल्लिका तंत्र के जितने भी हैं वो सारे कैसे होते हैं, सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड होते हैं। चाहे वो आप एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम देख लें, अंतःप्रद्रव्यी जालिका देख लें, या फिर गोल्जी काय देख लें, या फिर लाइसोसोम देख लें, या फिर रिक्तिका देख लें।
ठीक है। रिक्तिका की जो एकल झिल्ली आवृत जो झिल्ली होती है उसको क्या बोलते हैं? टोनोप्लास्ट। क्या बोला जाता है? टोनोप्लास्ट। टोनोप्लास्ट जो होती है वो सब्सटेंसेस को, ये टोनोप्लास्ट जो है वो यहाँ पे इसके, अ, साइटोप्लाज्म कोशिका द्रव्य में प्रेजेंट जो सब्सटेंसेस हैं इनको क्या कर सकती है? इंटेक भी कर सकती है, इनका आउटटेक भी कर सकती है। और इवन सांद्रता प्रवणता के अगेंस्ट क्या है, कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट भी क्या कर सकती हैं, ये वर्क कर सकती हैं। कंसंट्रेशन ग्रेडियंट के अगेंस्ट ये क्या कर सकती हैं, वर्क कर सकती हैं। नॉर्मल कंडीशन के अंदर नहीं करेंगी, जब रिक्वायर्ड होता है तब करेंगी। और इसके लिए क्या होती है, एटीपी यूज में आती है, ताकि कोशिका का जो है प्रासरण नियमन बना रहे, कोशिका का प्रासरण नियमन बना रहे, ठीक है। उसके अलावा इसके अंदर जो है वाटर भी जा सकता है, सैप जो है जा सकता है, वर्णक इसके अंदर जा सकते हैं, अदर जो वेस्ट मटेरियल है वो भी क्या कर सकते हैं, इसके अंदर जा सकता है। जो कोशिका का, अ, एक ये बोल सकते हैं उत्सर्जी पदार्थ है वो भी इसके अंदर जा सकता है। समझ आ रही है बात? लाइक उत्सर्जी पदार्थ की अगर मैं बात करता हूँ तो आपको भी पता है अमीबा की अगर बात की जाती है तो अमीबा के अंदर आपको मिलती है संकुचनशील रसधानी। क्या मिलती है? संकुचनशील रसधानी, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल। ये जो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल आपको देखने को मिल रही है, <clears throat> इसका वर्क क्या है? मेन वर्क होता है एक्सक्रीशन। मेन वर्क क्या है? एक्सक्रीशन। वैसे ऑस्मो रेगुलेशन वगैरह तो करती है, उसके अलावा मेन वर्क यहाँ पे क्या है? उत्सर्जन। किसमें? अमीबा में। सेकंड नंबर आपको देखना है कि लोअर जो प्रोटिस्टा है, लोअर प्रोटिस्ट मतलब, लोअर प्रोटिस्टा का मतलब स्टार्टिंग वाले जो प्रोटिस्ट होते हैं, सॉरी प्रोटिस्टा के अंदर, प्रोटिस्टा के अंदर जब जाते हैं तो आपको मिलेंगे जिसमें आप, अ, फोर क्लासेस पढ़, पढ़ते हो। फर्स्ट वन आपके आते हैं chrysophyte, after that dinoflagellate, euglenoid, euglenoid के बाद आते हैं आपके स्लाइम मोल्ड, और स्लाइम मोल्ड्स के बाद होते हैं प्रोटोजोन्स। प्रोटोजोन्स के अंदर जब आप <clears throat> देखते हैं वहां पे आपको देखने को मिलेगा in paramecium, in paramecium, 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 paramecium की स्ट्रक्चर अगर आपने देखी हो, स्लिपर जंतु इसको बोलते हैं, स्लिपर टाइप से जो है स्ट्रक्चर होती है। यहां पर एक खाद्य रसधानी, किसकी फॉर्मेशन होती है? खाद्य रसधानी की फॉर्मेशन होती है। यहां से फूड का क्या होता है? इनटेक। क्या होती है ये? खाद्य, खाद्य रसधानी, फूड वैक्यूल, ठीक है। <clears throat> ये आपको पता होना चाहिए। पैरामीशियम का एग्जांपल दे दिया, लोअर, अ, प्रोटिस्ट जो आपके या फिर हायर जो प्रोटिस्ट हैं, क्योंकि पैरामीशियम हायर प्रोटिस्ट के अंदर आता है, <clears throat> ध्यान रख लेना। तो जाकर के NCERT के अंदर अच्छे से एनालाइज कर लेना इसको। <clears throat> Amoeba, और सेकंड नंबर पे क्या बताया मैंने आपको? पैरामीशियम।
NCERT chapter number two, chapter number two page number one two three four five six मिल जाएगा लिखा हुआ, ठीक है। Three four five six, six number page, सबसे लास्ट के अंदर प्रोटोजोन स्टार्ट होते हैं, फिर उसके नेक्स्ट पेज पे आपको तीनों प्रोटोजोन के और लिखे हुए मिल जाएंगे। तो वहां पर आपको पैरामीशियम नहीं होगा, पैरामीशियम के अंदर होता है साइटोफेरिंग्स। साइटोफेरिंग्स मतलब यहाँ से जो है फूड को खींचने वाला पार्ट। अब फूड को खींचेगा कैसे, यहाँ पर प्रेजेंट जो सीलिया हैं वो उसको यहाँ पे फूड को भेजते होते हैं, गति जो है फूड की यहाँ पे करवाते हैं इसके माउथ की तरफ। इसमें दो, दो न्यूक्लियस होते हैं, एक मेगा होता है एक माइक्रो होता है। दो तरह के केंद्रक मिलते हैं इसमें, एक छोटा होता है एक बड़ा होता है। छोटा केंद्रक जो होता है वो रिप्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, बड़ा केंद्रक जो होता है वो इसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को रेगुलेट करता है। दो केंद्रक होते हैं इसके अंदर। तो ये था रिगार्डिंग टू आपके रिक्तिका, पूरा कंप्लीट अच्छे से एनालाइज कर लें। मेन वर्क जो मैं इसका साइड में यहाँ पे लिख देता हूँ, क्या करती है ये ओस्मो रेगुलेशन, क्या करती हैं ओस्मो रेगुलेशन, प्रासरण, प्रासरण नियमन और एक्सक्रीशन एंड एक्सक्रीशन, उत्सर्जन का जो इसका कार्य होता है वो होता है। तो ये पूरा कंप्लीट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। <clears throat> I think आपको यहाँ तक क्लियर हुआ होगा कि क्या अंतःझिल्लिका तंत्र है। इतना ही पढ़ना है, एक्स्ट्रा के अंदर और जो है जाने की जरूरत नहीं है। जहां जहां इसके वर्क इन डिटेल आएंगे वो आपको बता दिए जाएंगे उसी समय। <clears throat> नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट आज का जो पॉइंट आपको पढ़ना है वो क्या है, राइबोसोम। राइबोसोम की डिस्कवरी किसने की थी बता सकते हो? राइबोसोम जॉर्ज पैलाडे। किसने की थी? जॉर्ज पैलाडे। इसी वजह से इनको पैलाडे पार्टिकल्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? पैलाडे पार्टिकल्स भी इनको बोला जाता है। तो ये सारे पॉइंट जो है रिगार्डिंग टू आपके राइबोसोम क्लियर हो जाने चाहिए <clears throat> कि पैलाडे पार्टिकल्स भी इनको बोलते हैं, राइबोसोम। राइबोसोम मिलते कहाँ हैं? राइबोसोम आपको कोशिका के अंदर, कोशिका के अंदर राइबोसोम कोशिका द्रव्य में। कहाँ मिलेंगे? पहला साइटोप्लाज्म में आपको देखने को मिलेगा। किसमें देखने को मिलेगा? कोशिका द्रव्य साइटोप्लाज्म के अंदर। सेकंड नंबर कहाँ पर? Surface of, surface of endoplasmic reticulum, अंतःप्रद्रव्यी जालिका की सतह पे आपको देखने को मिलेगा। थर्ड नंबर कहाँ पे देखने को मिलेगा? माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर आपको देखने को मिलेगा। फोर्थ नंबर क्लोरोप्लास्ट, लवकों के अंदर देखने को मिलता है क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, क्लोरोप्लास्ट। हरित लवक में, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर, सूत्रकणिका के अंदर, फिर further surface of, uh, endoplasmic reticulum and, uh, अंतःप्रद्रव्यी जालिका की सतह पर और कोशिका द्रव्य में। यहाँ सभी जगह आपको क्या देखने को मिलेगा? ये समझ आती है बात? नेक्स्ट, अच्छे से सुने अब कि राइबोसोम जो है, राइबोसोम दो तरीके से जो है आपको टू टाइप्स के आपको देखने को मिलते हैं। एक होते हैं सेवेंटी एस, एक होते हैं एटी एस, एक होता है सत्तर एस, एक होता है अस्सी एस। सत्तर एस और अस्सी एस की अगर बात करें, सत्तर एस आपको कहाँ देखने को मिलेगा? ओनली प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर। और सत्तर और अस्सी एस दोनों ही, सॉरी सत्तर एस आपको प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक दोनों के अंदर, और अस्सी एस आपको सिर्फ कहाँ देखने को मिलेगा? यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर। ये ससीम के अंदर की और असीम के अंदर की दोनों तरह के कोशिकाओं में मिलता है, और ये सिर्फ आपको ससीम के अंदर की कोशिकाओं में देखने को मिलता है, ठीक है। मान लीजिए अगर मैं बात करता हूँ, ये जो मैंने बनाया है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम बना दिया, मतलब ये क्या बनाया है? ससीम के अंदर की कोशिका बनाए। इसके अंदर क्या प्रेजेंट है? माइटोकॉन्ड्रिया यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है। क्या देखने को मिल रहा है? माइटोकॉन्ड्रिया देखने को मिल रहा है। इसके अलावा क्या होगा? क्लोरोप्लास्ट। क्या होगा? प्लांट सेल मान लो इसको, कोशिका भित्ति दिखानी पड़ती है बार बार प्लांट सेल के लिए, ठीक है। तो <clears throat> प्लांट सेल मान लो इसको, जिसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी होगा, क्लोरोप्लास्ट भी होगा। अब इसके अंदर जो है आपको पता है कि सेवेंटी एस और एटी एस की अगर मैं बात करता हूँ, सेवेंटी एस और एटी एस की अगर मैं बात करता हूँ, तो आपको प्रोकैरियोटिक कोशिका, यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर, और ये सिर्फ यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। अब सुनिए राइबोसोम है क्या, टाइप्स आपको बता दिए, कहाँ मिलते हैं ये बता दिए, अब है क्या राइबोसोम जो होते हैं वो आरएनए, आरएनए प्लस न्यूक्लियोप्रोटीन, न्यूक्लियोप्रोटीन। अब न्यूक्लियोप्रोटीन क्या है, अब न्यूक्लियोप्रोटीन क्या है, आप कहोगे सर न्यूक्लियोप्रोटीन, ठीक है, आप कहोगे सर न्यूक्लियोप्रोटीन हम कैसे इसको समझें, सुनिए।
आरएनए एंड न्यूक्लियोप्रोटीन बोला मैंने। आरएनए भी, भी कौन सा आरएनए? आरआरएनए। तीन तरह के आरएनए होते हैं। राइबो न्यूक्लिक एसिड, क्या है? Ribonucleic acid, rRNA, mRNA and tRNA. RRNA, mRNA and tRNA. जो आरआरएनए होता है वो कोशिका के अंदर सबसे ज्यादा होता है, कोशिका के अंदर सबसे ज्यादा होता है। आप सोच सकते हो आरआरएनए सबसे ज्यादा क्यों होगा, क्योंकि राइबोसोम की फॉर्मेशन के अंदर आरआरएनए हेल्प करता है। और राइबोसोम कितने सारे होंगे? एमआरएनए एंड टीआरएनए इन कंपैरेटिवली कम होता है। आरएनए के कार्य की अगर मैं बात करूं तो आरएनए जो है वो संरचनात्मक, संरचनात्मक मतलब किसी भी संरचना को बनाने में भी हेल्प करता है, कोशिका के अंदर किसी ना किसी संरचना को बनाने में हेल्प करता है। आप बोलते हो आरएनए जो होता है, जल्दी से बोल रहा हूं मैं, आप सुन लें, नोट नहीं करना है, ये इन डिटेल आप मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस में पढ़ेंगे। आरएनए जो होता है वो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट की तरह भी बिहेव करता है, संरचनात्मक देख लो, संरचना का निर्माण करता है राइबोसोम। आरएनए एडेप्टर की तरह भी बिहेव करता है, टीआरएनए के सिर के ऊपर एमिनो एसिड अटैच होते हैं, एडेप्टर। आरएनए ट्रांसफर की तरह उसको ट्रांसफर भी करता है, ट्रांसफर की तरह भी वर्क करता है। आरएनए कैटालिटिक एक्टिविटी भी शो करता है, कैटालिटिक एक्टिविटी आपको सर कैटालिटिक एक्टिविटी कहाँ? राइबोजाइम। राइबोजाइम जो होता है वो आर आर एन, जो आरएनए से डिराइव्ड होता है, आरएनए से डिराइव्ड एंजाइम्स, सभी एंजाइम्स प्रोटीन होते हैं, सभी प्रोटीन्स एंजाइम्स नहीं होते, तो जानते हो ना। राइबोजाइम वहां पे वर्ड यूज होता है, राइबोजाइम आरएनए से डिराइव्ड होता है। अब वो है क्या, वो सारी पॉइंट्स आप यहीं पढ़ लेंगे अभी। आरएनए जो होता है वो, अ, मतलब इसकी एक्टिविटी ज्यादा होती है क्योंकि इसमें सेकंड प्राइम ओएच प्रेजेंट होता है, पढ़ेंगे इन डिटेल आप। बट यहां देखें राइबोसोम किससे मिलकर बना हुआ है? RNA and nucleoprotein. Ribosome क्या है? कोशिका झिल्ली रहित, कोशिका झिल्ली रहित स्मॉलेस्ट कोशिकांग, कोशिका झिल्ली रहित सबसे छोटा कोशिकांग, ठीक है, जो कोशिका के अंदर आपको देखने को मिलता है। आरआरएनए का सिंथेसिस पता है कौन करता है? केंद्रिका। आपको सर केंद्रिका करती है क्या? आरआरएनए केंद्रिका है। आरएनए जो बनाता है कहाँ पे बनेगा? आपके न्यूक्लियस के अंदर, केंद्रक के अंदर, और वहां पे केंद्रिका जो होती है वो बनाती है आरआरएनए। आप कहेंगे नहीं सर हमें याद करना है क्या ये? हाँ याद करना है। Chapter number eight, page number one two three, back से थर्ड नंबर पेज, नीचे से सेकंड थर्ड लाइन के अंदर देखा लिखा हुआ मिल जाएगा। चैप्टर नंबर एट बैक से थर्ड नंबर पेज, नीचे से सेकंड थर्ड लाइन के अंदर लिखा हुआ मिल जाएगा, है कि नहीं?
अच्छे से एनालाइज कर लें इसको। जहाँ पे लिखा होगा कि प्रोटीन सिंथेसिस करने वाली कोशिकाओं के अंदर केंद्रिका का नंबर ज़्यादा होता है। बैक से थर्ड नंबर पेज बोल रहा हूँ, पीछे से तीसरा पेज, नीचे से दूसरी तीसरी लाइन देखें। चैप्टर नंबर एट की बात की जा रही है। अगर कुछ ऐड हुआ होगा तो वो आगे खिसक गया होगा थोड़ा। सक्रिय आरआरएनए का संश्लेषण केंद्रिका के द्वारा किया जाता है, कुछ ऐसा है दिया हुआ है तो पता होना चाहिए। पिछले दस सालों में तीन से चार बार नीट एग्जाम में पूछा जा चुका है। पिछले दस सालों में तीन से चार बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। एक बार पूछा हुआ है सक्रिय आरआरएनए का सिंथेसिस कौन करता है, केंद्रिका। दूसरा पूछा हुआ है कि ऐसी कोशिकाएँ जिनमें प्रोटीन संश्लेषण बहुत ज्यादा चाहिए उसमें किसका नंबर ज्यादा होगा, केंद्रिका का नंबर ज्यादा होगा, क्योंकि वो आरआरएनए बनाएगी, आरआरएनए से राइबोसोम बनेगा और राइबोसोम से प्रोटीन बनेगा। डायरेक्ट इनडायरेक्ट वे से यहाँ पर लिखा भी हुआ है, इसके बाद भी लिखा हुआ है प्रोटीन सिंथेसिस करने वाली कोशिकाओं के अंदर केंद्रिका का नंबर ज्यादा होता है, इसी के अंदर इसी के बाद लिखा हुआ है। <clears throat> अच्छे से देख लें, एनसीईआरटी है ये। <clears throat> ये समझ आया आपको? अब अच्छे से एनालाइज करें आप राइबोसोम्स, सारे पॉइंट्स यहीं क्लियर हो जाएँ। ये राइबोसोम की स्मॉलर यूनिट, ये राइबोसोम की स्मॉलर यूनिट, ठीक है। ये कैसा है, ये राइबोसोम की जो स्मॉलर यूनिट मैंने बनाई है, अच्छे से आप देख लें। फर्स्ट, सेकंड, ये इसकी लार्जर सब यूनिट, ये इसकी लार्जर सब यूनिट। I think अब आपको ये समझ आ रहा होगा ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। ये मान लीजिए सेवेंटी एस राइबोसोम को रिप्रेजेंट करता है। किसको? Seventy S ribosome. Seventy S ribosome की दो सब यूनिट आपको पता है कौन कौन सी होती है। एटी एस राइबोसोम को ये रिप्रेजेंट कर रहा है। सेवेंटी एस को पढ़ने का तरीका बताया था कि दोनों सब यूनिट को कैसे बताएँगे आप, ओड एंड इवन के बेसिस पे। ये कैसी होगी? थर्टी एस। ये कैसी होगी? थर्टी एस। ये कैसी होगी? फिफ्टी एस। पता है ना, पचास और तीस को जब जोड़ते हो तो कभी भी सत्तर नहीं आता, but in case of ribosome आता है। थ्री फाइव सेवन ओड, इधर क्या है ये? फोर्टी एस, ये क्या है? सिक्सटी एस। चालीस और साठ जोड़ते हो तो कभी अस्सी नहीं आता है, but in case of ribosome. जो आप एटी एस और यहाँ पे जो आप एटी एस और यहाँ पर ये पूरा कंप्लीट सेवेंटी एस बताते हैं, तो इसमें ये एस क्या है?
क्या है ये? स्वेडबर्ग कांस्टेंट, जो साइज और डेंसिटी के बेसिस पे इनको सेपरेट आउट करता है। ये पढ़ेंगे इन डिटेल आप। स्वेडबर्ग जो है मेल्सन एंड स्टॉल का एक्सपेरिमेंट बताता हूँ तो वहाँ पे सीजियम क्लोराइड के डेंसिटी ग्रेडियंट के साथ साथ इसको डिफाइन कर देते हैं। अभी आपको याद रखना है कि ये साइज, आकार और <clears throat> घनत्व के बेसिस पे इनको अलग अलग किया जाता है, इनकी यूनिट्स को। अब सुने, फिफ्टी एस, सिक्सटी एस दो हैं, इनके अंदर इनकी सब यूनिट प्रेजेंट होती है, उसके अंदर उसकी सब यूनिट्स आपको देखने को मिलती है। ठीक है, फिफ्टी एस के अंदर आपको क्या देखने को मिलेगा? ट्वेंटी थ्री एस और फाइव एस। क्या देखने को मिलता है? Twenty three S R R N A और five S R R N A, इसकी दो स्मॉलर सब यूनिट। यहाँ पे थर्टीन, थर्टी एस के अंदर क्या होता है mainly? Sixteen S, sixteen S R R N A, और उसके अलावा भी छोटे-छोटे जो है आर एन ए के फ्रेगमेंट्स देखने को मिलेंगे, बट मेन इसके अंदर क्या रहता है? Sixteen S R R N A, सोलह एस आर आर एन ए का मिलकर बना होता है इसका स्मॉलर सब यूनिट, और इसकी लार्जेस्ट सब यूनिट ट्वेंटी थ्री और फाइव एस। यहाँ पर twenty eight S, five point eight S और five S, R R N A, R R N A और आर आर एन ए। आप कहेंगे सर ये आप क्या, क्या लिख रहे हैं, हमें समझ नहीं आ रहा। Eighteen S R R N A. सुनिए, आर एन ए क्या है? राइबोन्यूक्लियोटाइड का एक पॉलीमर। राइबोन्यूक्लियोटाइड का क्या है? आर एन ए, राइबोन्यूक्लिक एसिड बोलते हो। होता क्या है? न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड में भी राइबोन्यूक्लियोटाइड का पॉलीमर है आरएनए। तो ये देखो आरएनए की जो यूनिट्स जो मैं बोल रहा हूँ, जो आरएनए की यूनिट्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, एनालाइज करें, ये रहा twenty three S R R N A, ये five S R R N A छोटा सब यूनिट, ये रहा sixteen S R R N A, ये क्या है? Eighteen S R R N A, ऐसे पड़ा है। ये क्या है? फाइव एस, ये क्या है? फाइव पॉइंट एट एस, ये क्या है? ट्वेंटी एट एस। ऐसे थ्रेड लाइक ये पड़े हैं यहाँ पर। समझ आ रही बात? अब इनके, इनको बांध के रखने का काम किसका है? इनको बांध के रखने का काम है न्यूक्लियोप्रोटीन्स का। प्रोटीन्स बीच बीच में बैठी हैं जो इनके इस थ्रेड को क्या कर रही हैं? बांध के बैठी है। इसी वजह से किसके बने होते हैं? न्यूक्लियोप्रोटीन एंड आरएनए के। पहली बात तो ये क्लियर होनी चाहिए कैसे संरचनात्मक संगठन बनेगा। समझ आ रहा होगा आई थिंक ये आपको। ये पॉइंट क्लियर हुए कि नहीं हुए? अब सुने, ये मैंने 23 ऐसे लिखा, ये डेंसिटी और उसके अकॉर्डिंग ही है, स्वेडबर्ग जो आपका कोफिशिएंट है उसके अकॉर्डिंग ही है, कांस्टेंट जो है। अब देखें <clears throat> इसकी जो स्मॉलर सब यूनिट होती है, जो sixteen S R R N A है, sixteen S R R N A, फायदा क्या है? मुझे, मैंने ये आपको क्यों डिफाइन किया है कि राइबोसोम के अंदर इतनी ये सब यूनिट आपको देखने को मिलती है? आपको भी पता है कि राइबोसोम्स क्या करता है, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। क्या करता है? प्रोटीन सिंथेसिस के अंदर ये हेल्प करेगा। अब प्रोटीन सिंथेसिस के अंदर जब हेल्प करता है तो इसके साथ यहाँ पे आकर के क्या अटैच होता है? एमआरएनए। क्या आकर के अटैच होता है? एमआरएनए।
एक एमआरएनए यहाँ आएगा, एक एमआरएनए यहाँ आएगा। ये क्या है? एमआरएनए। ये क्या है? एम आर एमआरएनए। समझ आ रही है बात? प्रोटीन सिंथेसिस क्यों आकर के अटकेगा यहाँ पर ये एमआरएनए? इसको क्या बैठ करके कोई सपना आ रहा है कि नहीं मैं तो sixteen S R N A सब यूनिट से ही जुड़ूंगा या मैं अठारह S R R N A से ही जुड़ूंगा? समझ आ रही बात? इस चीज को समझने की कोशिश करें। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि यहाँ पर जो आपको sixteen S R R N A देखने को मिल रहा है, ये sixteen S R R N A का थ्रेड है, ये eighteen S R R N A का थ्रेड है। ये आकर के क्यों बंधेगा? क्योंकि eighteen S R R N A के कुछ सीक्वेंस का कॉम्प्लीमेंट्री पूरक जो आपको न्यूक्लियोटाइड किसमें देखने को मिलते हैं, एम आर एन ए में, ताकि ये आकर के यहाँ बंध जाए। यहाँ पर सिक्सटीन एस बताने के पीछे रीजन क्या है कि आकर के यहाँ ये कुछ जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं उसके पूरक होते हैं एमआरएनए के। यहाँ से आपको एमआरएनए पे क्या स्टार्ट करना है, प्रोटीन का संश्लेषण। आपका ए यू जी स्टार्ट कोडोन, आपका ए यू जी स्टार्ट कोडोन यहाँ, स्टार्ट कोडोन यहाँ है, तो इससे पहले कुछ सीक्वेंस होते हैं जो आपके अठारह एस आर आर एन ए के पूरक होते हैं, जो आपके सोलह एस आर आर एन ए के पूरक होते हैं, तभी आकर के एम आर एन ए यहाँ पे बनता है, अदरवाइज एम आर एन ए आ ही नहीं सकता। और यहाँ पर जो प्रेजेंट सीक्वेंस है उसको बोलते हैं शाइन डेलगैरनो सीक्वेंस, इनका नाम है पर्टिकुलर। मेरा कंसर्न ये नहीं, मेरा कंसर्न ये है कि इसकी स्मॉलर सब यूनिट से एम आर एन ए आकर के बंधता है। क्यों बंधता है? क्यों? क्योंकि इसकी स्मॉलर सब यूनिट के अंदर प्रेजेंट जो आर आर एन ए है, उस आर आर एन ए के कुछ सीक्वेंस जो होते हैं, कुछ जो यहाँ पे आपको अनुक्रम जो देखने को मिल रहे हैं वो क्या है, उसके अंदर आने वाले एम आर एन ए के कॉम्प्लीमेंट्री पूरक होते हैं, तो वो अटैच हो जाता है, वो एम आर एन ए को हिलने नहीं देगा। समझ आ रही है बात? इसी वजह से स्मॉलर सब यूनिट पे आकर के जो उसकी छोटी इकाई है राइबोसोम की, एम आर एन ए आकर के अटैच होता है। और दूसरा यहाँ पर इसकी जो बड़ी वाली ये इकाई जो आपको देखने को मिलती है, ये बड़ी वाली इकाई मैग्नीशियम प्लस टू आएगा तो ही इसकी बड़ी वाली इकाई जो है आकर के अटैच होगी। स्टार्टिंग के अंदर सिर्फ स्मॉलर सब यूनिट होती है, उस पर आरएनए होता है। बड़ी वाली इकाई कब आती है? जब मैग्नीशियम प्लस टू आता है। ठीक है, अब सुने, ये जो इसकी बड़ी वाली इकाई है इसके अंदर प्रेजेंट 28 एस आर एन ए, इसको बोलते हैं राइबोजाइम ऑफ यूकैरियोट्स, 28 एस आर एन ए, और इसको बोलते हैं राइबोजाइम ऑफ प्रोकैरियोट्स। अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए आपको। प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर जो कैटालिटिक एक्टिविटी, कैटालिटिक एक्टिविटी को क्या बोलते हैं? <clears throat> हाँ जी, कैटालिटिक एक्टिविटी जानते हो? <clears throat> राइबोसोम जो आर आर एन ए होता है उसके अंदर जो उत्प्रेरकी गुण जो प्रेजेंट होते हैं, उत्प्रेरकी गुण मतलब किसी ना किसी रिएक्शन को कैटालाइज करने के जो गुण होते हैं। यहाँ पर प्रोटीन का जो अमीनो एसिड आ रहे हैं तो लार्जर सब यूनिट क्यों आती है? आती है कि उसमें से एक जो अमीनो एसिड आ गया उसको दूसरे अमीनो एसिड के साथ अटैच करवाया जाए, तो वहाँ पर जो कैटालिटिक एक्टिविटी होती है उसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है ये लार्जर सब यूनिट। और लार्जर सब यूनिट का 23 आर आर एन ए, अब आपको, आपको 23 एस आर आर एन ए आपको पता है यहाँ पे प्रेजेंट है, 23 जो आपको पता है कि यहाँ पर प्रेजेंट है ये 23 S R R N A present है कि नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर जो अमीनो एसिड होगा यहाँ पर वो उसको कट कर करके दूसरे पे पहुंचाएगा। ये सारे काम कौन करता है? 23 एस आर एन ए, क्योंकि यहाँ पे प्रेजेंट है। यहाँ पर क्या है? 28 एस आर आर एन ए है। आपको बता दूं आपके NEET एग्जाम के अंदर 3 से 4 बार पूछा जा चुका है catalytic activity in prokaryotes, protein संश्लेषण के अंदर कौन करता है? 23 S R R N A. Catalytic activity in eukaryotes, protein संश्लेषण में कौन करता है? 28 एस आर एन ए। इसको क्या बोला जाता है? राइबोजाइम। इसको क्या बोला जाता है? Ribozyme. Ribozyme of eukaryotic cell 28 S R R N A, ribozyme of prokaryotic cell 23 S R R N A. इसी को बोला जाता है, इस एक्टिविटी को बोला जाता है पेप्टाइडल ट्रांसफेरेज एक्टिविटी, पेप्टाइड को ट्रांसफर करने की एक्टिविटी। तो इन डिटेल पढ़ेंगे आप, बट राइबोसोम के रिगार्डिंग इतना पता होना चाहिए कि राइबोसोम की यूनिट्स क्या क्या हैं, राइबोसोम है क्या, बने किसके होते हैं, प्रेजेंट कहाँ होते हैं, सब इतना पॉइंट अगर आपको राइबोसोम के रिगार्डिंग क्लियर है तो आपकी जो अनुवादन की जो प्रक्रिया है वो आसान हो जाएगी। समझ आ रही है बात? जो अनुवादन की जो प्रक्रिया है वो आसान हो जाएगी। राइबोसोम में इतना ही लिखवाना, ये आरएनए न्यूक्लियोप्रोटीन के बने होते हैं और प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं, इतना याद होना चाहिए जो सामने लिखा है। आपकी NCERT में ये है सब कुछ, समझ आ रही है बात? एक जगह नहीं दिया हुआ है, <clears throat> इतना तो आपको अच्छे से पता होना ही चाहिए एनी how. तो I think ribosome जो है आपको क्लियर हुआ होगा, यूकैरियोटिक कोशिका के अंदर कैसा होता है, प्रोकैरियोटिक कोशिका के अंदर कैसा होता है, क्यों यहाँ पे 16 S R R N A important है, क्यों यहाँ पे 18 S R R N A important है। कभी पढ़ा है आपने अनुलेखन की प्रक्रिया, सॉरी अनुवादन की प्रक्रिया? अनुवादन की जो प्रक्रिया होती है उसके अंदर 3 साइट होती है, एक होती है एग्जिट साइट, एक होती है एग्जिट साइट, एक होती है पेप्टाइडल साइट, एक होती है एमिनोसाइल साइट। यहाँ पर ऐसे बताते हैं इसको। फिर एक आने वाला जो टी आर एन ए यहाँ पे आता है पहला, दूसरे वाला यहाँ आता है, फिर इन दोनों के आपस में क्या करते हैं, यहाँ पर पेप्टाइडल ट्रांसफरेज एक्टिविटी से ट्रांसफर करते हैं। ये सारे पॉइंट आप पढ़ेंगे अनुवादन की प्रक्रिया में। समझ आ रही है बात? तो I think <clears throat> ये क्लियर हो जाना चाहिए आपको रिगार्डिंग टू your ribosome. अन्तःझिल्लिका तंत्र और राइबोसोम आपके टिप्स से होने चाहिए। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर अपने जो पढ़ने वाले हैं वो है आपका माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड, लवक, पूरा कंप्लीट। दोनों के अंदर सिमिलरिटी इसी वजह से दोनों साथ में लेके चलेंगे, क्योंकि मोस्ट ऑफ इंटरनल जो इसके, अ, दोनों ही दोनों अर्ध स्वायत्त अंग की तरह कार्य करते हैं, करते हैं नहीं करते हैं, अर्ध स्वायत्त अंग की तरह कार्य करते हैं। क्यों सेमी ऑटोनोमस सेल ऑर्गेनल की तरह कंसिडर होते हैं, क्यों होते हैं, वो सारे पॉइंट आपको बताने हैं। और माइटोकॉन्ड्रिया एंड क्लोरोप्लास्ट अच्छे से पढ़ना है ताकि आपकी ह्यूमन फिजियोलॉजी और प्लांट फिजियोलॉजी के बेसिक्स भी क्लियर हो जाएं, ठीक है। क्योंकि आप कहोगे सर, अ, माइटोकॉन्ड्रिया डिटेल में पढ़ना है, यस, रेस्पिरेशन इन प्लांट्स के अंदर ईटीएस साइकिल और वो क्रेब्स साइकिल कहाँ कहाँ पे होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, ठीक है। क्लोरोप्लास्ट के अंदर फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है, क्लोरोप्लास्ट को ढंग से नहीं पढ़ा तो फोटोसिंथेसिस कैसे पढ़ोगे, प्रकाश संश्लेषण कहाँ हो रहा है, क्या है ग्रेना, क्या है स्ट्रोमा, सारी चीज़ें यहीं पढ़ लोगे। तो I think this is sufficient for today. Okay, thank you.